विद्यार्थी साथियों, जय हिंद. मैं प्रीति गुलवानिया करियर एडवाइस चैनल पर आपका अभिनंदन करती हूँ। इस वीडियो में आपको हम देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर द्वारा B com, B H S C, B S W, B J M C द्वितीय वर्ष के आधार पाठ्यक्रम के अंतर्गत हिन्दी भाषा, भाषा एवं संस्कृति का वर्ष 2023 का पेपर हल करके बता रहे हैं। इस पेपर में कुल 50 प्रश्न पूछे गए हैं। सभी 50 प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो में दिए जा रहे हैं। इन 50 प्रश्नों में से अनेक प्रश्न आपकी यूनिवर्सिटी की परीक्षा एवं देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर की बीए एवं बीएससी की परीक्षा में भी रिपीट होने की संभावना है। आप इन प्रश्नों के उत्तर अच्छे से तैयार कर लीजिए। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद। आइए पेपर को हल करना प्रारंभ करते हैं। आप अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर पेपर और प्रश्नों के सही उत्तर देखते रहिए। प्रश्न एक, अर्जुन को भगवान ने कौन सी गीता बताई? उत्तर, ब भगवत गीता। प्रश्न दो, गीता के तृतीय अध्याय कर्मयोग में कुल कितने श्लोक हैं? उत्तर, ब तिरतालीस। प्रश्न तीन, भगवत गीता महाभारत के किस पर्व का भाग है? उत्तर, ब भीष्म पर्व। प्रश्न चार, महाभारत का युद्ध कितने दिन चला? उत्तर, द अठारह दिन तक। प्रश्न पाँच, बुद्धि से मन श्रेष्ठ है किंतु मन से श्रेष्ठ क्या है? उत्तर, ब आत्मा। प्रश्न छह, जागो फिर एक बार कविता के रचयिता हैं। उत्तर, स श्री सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। प्रश्न सात, जागो फिर एक बार कविता में का भाव निहित है? उत्तर, द राष्ट्रीय भक्ति। प्रश्न आठ, निराला की भाषा है। उत्तर, द खड़ी बोली। प्रश्न नौ, तुम हो महान, तुम सदा हो महान, यह भारतीयों में किसका महामंत्र है? उत्तर, ब ऋषियों। प्रश्न दस, सतचित और आनंद के लिए एक शब्द है। उत्तर, ब सच्चिदानंद।
प्रश्न ग्यारह, दोपहर का भोजन पाठ का मुख्य पात्र कौन है? उत्तर, स सिद्धेश्वरी। प्रश्न बारह, अमरकांत जी प्रसिद्ध कहानीकार हैं। उत्तर, द नई कहानी आंदोलन के। प्रश्न तेरह, दोपहर का भोजन कहानी में कौन सा पात्र बीमार है? उत्तर, अ रामचंद्र। प्रश्न चौदह, रामचंद्र क्या काम करता है? उत्तर, ब प्रूफ रीडिंग का। प्रश्न पंद्रह, दोपहर का भोजन कहानी समाज के किस वर्ग का यथार्थ चित्रण है? उत्तर, स निम्न मध्य वर्ग। प्रश्न सोलह, कवित्री महादेवी वर्मा का जन्म हुआ था। इंटरनेट पर इसका उत्तर दिया है 26 मार्च 1907। प्रश्न सत्रह, निम्न में से महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित काव्य संग्रह नहीं है। उत्तर, द कामायनी। प्रश्न अठारह, गिल्लू किस संस्मरण संग्रह में संकलित है? उत्तर, स मेरा परिवार में। प्रश्न उन्नीस, गिलहरियों का जीवन काल होता है। उत्तर, स दो साल। प्रश्न बीस, महादेवी वर्मा जी को कहा जाता है। उत्तर, द आधुनिक युग की मीरा। प्रश्न इक्कीस, नाखून क्यों बढ़ते हैं के निबंधकार कौन हैं? उत्तर, स आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। प्रश्न बाईस, नाखून क्यों बढ़ते हैं किस प्रकार का निबंध है? उत्तर, अ ललित। प्रश्न तेईस, लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किसके जीवंत प्रतीक हैं? उत्तर, स पार्श्विक वृत्ति के। प्रश्न चौबीस, सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब नहीं होते, ऐसा किसने कहा? उत्तर, ब कालिदास ने। प्रश्न पच्चीस, नाखून क्यों बढ़ते हैं गद्य की कौन सी विधा है? उत्तर, द निबंध। प्रश्न छब्बीस, नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध नई पीढ़ी में कैसा भाव जगाता है? उत्तर, अ सांस्कृतिक आत्मगौरव। प्रश्न सत्ताईस, मार्च के प्रमुख वाद्य यंत्र कौन से हैं? उत्तर, ब ढोलक सारंगी।
प्रश्न अट्ठाईस, मध्य प्रदेश की भारिया जनजाति का लोकप्रिय नृत्य कौन सा है? उत्तर, स भड़म। प्रश्न उनतीस, गणगौर उत्सव में किसकी आराधना की जाती है? उत्तर, अ शिव पार्वती। प्रश्न तीस, छिपा शिल्प कहाँ प्रसिद्ध है? उत्तर, अ उज्जैन। प्रश्न इकतीस, कौन सा लोक नृत्य एक पुरुष प्रधान नृत्य है? उत्तर, ब सैला। प्रश्न बत्तीस, आल्हाखंड लोकगीत मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र से है? उत्तर, द बुंदेलखंड। प्रश्न तैंतीस, पंडवानी का संबंध है? उत्तर, ब महाभारत से। प्रश्न चौंतीस, मध्य प्रदेश साहित्य परिषद की स्थापना कब की गई थी? उत्तर, वर्ष उन्नीस सौ चौवन। प्रश्न पैंतीस, बघेली संस्कृति और साहित्य पुस्तक के लेखक हैं? उत्तर, स गोमती प्रसाद विकल। प्रश्न छत्तीस, भरथरी किस क्षेत्र का लोक गायन है? उत्तर, स मालवा। प्रश्न सैंतीस, तिलंगा शब्द किस अंचल में प्रसिद्ध है? उत्तर, द बघेलखंड। प्रश्न अड़तीस, राई किस क्षेत्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? उत्तर, ब बुंदेलखंड। प्रश्न उनचालीस, संत पीपा का संबंध किससे रहा है? उत्तर, स मालवी लोक साहित्य से। प्रश्न चालीस, निम्नलिखित में से कौन सा जिला काष्ठ कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध है? उत्तर, अ सीहोर। प्रश्न इकतालीस, कच्चा चिट्ठा खोलना मुहावरे का अर्थ है? उत्तर, ब गुप्त बात प्रकट करना। प्रश्न बयालीस, गूलर का फूल मुहावरे का अर्थ है? उत्तर, स दुर्लभ होना। प्रश्न तिरतालीस, निम्नलिखित में एक लोकोक्ति है, उसका चयन कीजिए। उत्तर, द एक पंथ दो काज। प्रश्न चवालीस, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती लोकोक्ति का अर्थ है? उत्तर, स छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता।
प्रश्न पैंतालीस, हथेली पर सरसों उगना का अभिप्राय है। उत्तर, द आश्चर्यजनक काम करना। प्रश्न छियालीस, मृगनयनी में कौन सा समास है? उत्तर, ब कर्मधारय समास। प्रश्न सैतालीस, सूचना समाज का प्रयोग सर्वप्रथम कब प्रारंभ हुआ? उत्तर, ब 1960 में। प्रश्न अड़तालीस, संस्कृति के विकास की गति कैसे होती है? उत्तर, अ मंद। प्रश्न उनचास, मिश्र नदी के किनारे कौन सी सभ्यता पनपी थी? उत्तर, ब मेसोपोटामिया सभ्यता। प्रश्न पचास, औपचारिक शिक्षा के अभिकरण हैं। उत्तर, द विद्यालय। आशा है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यह आपके लिए अत्यधिक उपयोगी सिद्ध होगा। इस वीडियो के बारे में अपने विचार कमेंट बॉक्स में व्यक्त कीजिए। अपने कॉलेज का नाम भी बताइए। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। हमारी मेहनत बनेगी आपकी सफलता का आधार। बेस्ट ऑफ लक। नमस्कार।